Welcome to the channel bed curriculum. आज का हमारा टॉपिक होगा पेपर थर्ड से। टॉपिक है आज का यथार्थवत शिक्षण, अनुरूपण जिसको कहते हैं, स्टिमुलेटेड टीचिंग इसको कहा जाता है इंग्लिश में। तो यथार्थवत शिक्षण क्या होता है पहले ये समझ लेते हैं। इसको अनुरूपण शिक्षण भी कहा जाता है। तो अनुरूपण शिक्षण का अर्थ क्या होता है ये जान लेते हैं। शिक्षण में अनुरूपण का अर्थ होता है अभिनयात्मक से भी लिया जाता है। अभिनयात्मक विधि में छात्रों को केवल परिस्थिति का ज्ञान कराया जाता है, जिसके बाद वार्तालाप चर्चा के माध्यम से विषय वस्तु आगे बढ़ाई जाती है। तो ये एक ऐसा प्रोसेस होता है अभिनयात्मक विधि जिसमें छात्र को परिस्थिति से अवगत कराया जाता है और उन्हें वार्तालाप और चर्चा के माध्यम से फिर विषय वस्तु को आगे बढ़ाया जाता है। अनुरूपण और अनुरूपित शिक्षण विधि का प्रयोग द्वितीय विश्व युद्ध में आ, में माना जाता है। तो द्वितीय विश्व युद्ध से अनुरूपण विधि का उपयोग हुआ था और युद्ध के लिए प्रशिक्षण देने के लिए वास्तविक युद्ध का प्रयोग संभा जो है संभावित नहीं था। तो युद्ध जब द्वितीय विश्व युद्ध हुआ तो इसके लिए वास्तविक युद्ध की परिस्थिति बनाना संभव नहीं था, इसलिए विभिन्न व्यूह रचनाओं और तकनीकों का प्रशिक्षण देने के लिए युद्ध जैसी कृत्रिम परिस्थिति की रचना की गई थी, जिससे कि प्रशिक्षण प्रदान किया जा सके। तो इस प्रक्रिया में किसी को ज्यों त्यों कृत्रिम स्थिति, मतलब जैसे कि युद्ध की स्थिति होती है वैसे ही युद्ध की स्थिति इसमें कृत्रिम परिस्थितियों में प्रस्तुत की गई थी। और आजकल इस शिक्षण की विधि का उपयोग व्यवसाय प्रबंधन में किया जा रहा है, प्रशासन में किया जा रहा है, चिकित्सा में किया जा रहा है, व्यवसाय में किया जा रहा है और शिक्षा प्रशिक्षण के कार्य में तो काफ़ी ज़्यादा मात्रा में किया जा रहा है। अब समझ लेते हैं कि यथार्थवत शिक्षण होता क्या है, स्टिमुलेटेड टीचिंग क्या है। तो यथार्थवत शिक्षण सीखने तथा प्रशिक्षण की वह प्रविधि होती है जो अधिनियम के माध्यम से छात्राध्यापक के समस्या समाधान व्यवहार के लिए योग्यता का विकास करती है। तो यथार्थवत शिक्षण के द्वारा अधिनियम के माध्यम से जो छात्राध्यापक रहते हैं उसमें समस्या समाधान के व्यवहार के लिए योग्यता का विकास किया जाता है और उसे भली भांति पढ़ाने का प्रशिक्षण प्रदान किया जाता है।
यथार्थवत शिक्षण के में अभिनय भूमिका निर्वहन के द्वारा एक पूर्ण तथा विशिष्ट संप्रेषण कौशल के विकास के लिए कृत्रिम परिस्थितियों में शिक्षण किया जाता है। तो यथार्थवत शिक्षण ऐसी जो है प्रोसेस रहता है इसमें ऐसा जिसमें भूमिका निर्वहन करना होता है। तो एक छात्र अध्यापक शिक्षक के भांति इसमें कार्य करता है और वह पूर्ण तथा विशिष्ट संप्रेषण कौशल को अपने अंदर विकसित करता है। यह पूरी तरह से कृत्रिम परिस्थिति होती है और इसमें सीखने वाले के व्यवहार में कृत्रिम परिस्थितियों के क्रमबद्ध तथा संगठित अधिगम अनुभवों के द्वारा स्वाभाविकता उसके वांछित परिवर्तन आते रहते हैं। यथार्थवत शिक्षण के बारे में विंग ने एक डेफिनेशन दी है, तो इन्होंने बताया है कि, कि कृत्रिम एवं अनुरूपित स्थितियों का निर्माण उस समय किया जाता है जब छात्राध्यापकों को विशिष्ट अनुरूपित सामग्रियों का सामना कर उन्हें वांछित अनुक्रियाएं करनी पड़ती हैं। तो कृत्रिम या स्थिति ऐसी कृत्रिम स्थिति या अनुरूपित स्थितियों का निर्माण उस समय किया जाता है जब छात्राध्यापकों को विशिष्ट अनुरूपित सामग्रियों का सामना करना होता है और उनमें जो है वांछित परिवर्तन देखने होते हैं। तो ये डेफिनेशन विंग के द्वारा दी गई थी। इसके बाद क्रकशैंक ने एक डेफिनेशन दी है, तो इन्होंने बताया है कि अनुरूपण या यथार्थवत शिक्षण जो है ऐसी वास्तविक परिस्थितियों का कृत्रिम रूप होता है या जिनमें भाग लेने वाले को अपने वर्तमान तथा भविष्य के कार्यों से संबंधित समस्याओं के समाधान के अनुभव प्राप्त हो सकते हैं। तो इसमें जो भाग लेता है उसको अपने वर्तमान और भविष्य के कार्यों के से संबंधित समस्याओं के समाधान के अनुभव प्राप्त हो जाते हैं। यथार्थवत शिक्षण के तत्व देख लेते हैं, तो स्टिमुलेटेड टीचिंग के कुछ एलिमेंट्स होते हैं। क्रकशैंक ने इसमें बताया है कि तीन इसके एलिमेंट्स हैं, तीन तत्व हैं, जिसमें पहला तत्व आता है निदानात्मक तत्व, जिसको डायग्नोस्टिक एलिमेंट कहते हैं। फिर आता है उपचारात्मक तत्व, जिसको प्री प्रिस्क्रिप्टिव एलिमेंट कहा जाता है। फिर तीसरे नंबर पर तत्व आ जाता है मूल्यांकन तत्व, जिसको इवैल्यूएटिव एलिमेंट कहा जाता है। तो यथार्थवत शिक्षण के तीन तत्व हैं ये, निदानात्मक, उपचारात्मक और मूल्यांकन। एक एक करके सबको समझेंगे। तो निदानात्मक तत्व जो है यह एक तरह से जैसे कि एक डॉक्टर अपने रोगी को बीमारी के लक्षणों का निदान करता है, तो एक डॉक्टर ये देखता है कि उसके रोगी को क्या समस्या है, कौन सा रोग है, उसके लक्षण से वह पता करता है। वैसे ही एक शिक्षक भी अपने छात्र की कमजोरियों को और उनके अच्छाइयों को निदान कर सकता है उनकी सहायता से, और शिक्षक इसका निदान कर कमजोरियों को दूर करने का प्रयास करता है। तो जब शिक्षक यह देख लेता है कि उनके बच्चों में, उनके छात्रों में क्या कमियाँ हैं, तो वह उसे दूर करने का प्रयास करता है और अच्छाइयों को भविष्य में भी बनाए रखने के लिए अपना पूरा जोर लगा देता है शिक्षक। अब आता है उपचारात्मक तत्व। तो उपचारात्मक तत्व में छात्रों की कमजोरियाँ, उनकी कठिनाइयाँ, अच्छाइयों का निदान कर लिया जाता है और अपनी योग्यता कौशल के आधार पर छात्रों का उपचार करने का प्रयास किया जाता है और छात्रों के व्यवहार परिवर्तन लाने के लिए प्रयत्नशील रहा जाता है इसमें। तो जब शिक्षक यह देख लेता है कि उनके छात्र में क्या कमियाँ हैं, उन्हें क्या कठिनाइयाँ आ रही हैं, तो इसके लिए शिक्षक जो है छात्र को उपचार देता है, उन्हें दूर करने की कोशिश करता है ताकि उनके छात्रों के व्यवहार में परिवर्तन लाया जा सके। अब तीसरा तत्व आ जाता है मूल्यांकन का तत्व। तो मूल्यांकन तत्व उपचारात्मक कार्यों की उपलब्धि के मूल्यांकन करने के लिए शिक्षक जो क्रियाकलाप करता है वे सभी मूल्यांकन की प्रक्रिया के अंतर्गत आते हैं। तो उपचारात्मक कार्यों को उपलब्ध कराने के लिए, उनकी उपलब्धि के लिए जो मूल्यांकन किए जाते हैं शिक्षक के द्वारा, वो जो है सभी मूल्यांकन के कार्य में आते हैं। मूल्यांकन यह बताता है कि शिक्षण के पूर्व निर्धारित उद्देश्य कितने और कौन-कौन से और किस सीमा तक प्राप्त हुए हैं। तो मूल्यांकन के द्वारा यह पता लगाया जाता है कि शिक्षक शिक्षण ने शिक्षण के पूर्व जो निर्धारित उद्देश्य थे या जो शिक्षक ने अपना उद्देश्य बनाया था इस शिक्षण के लिए, वह किस सीमा तक और कौन-कौन से उद्देश्य जो है प्राप्त किए गए हैं। अब देखेंगे यथार्थवत शिक्षण की विधि क्या है, तो प्रोसेस क्या है, प्रोसीजर क्या है स्टिमुलेटेड टीचिंग का, ये जान लेते हैं। इसमें तीन प्रकार की मुख्य भूमिकाएँ होती हैं, जिसमें पहला होता है शिक्षक, दूसरा रहता है छात्र और तीसरा आ जाता है निरीक्षक। तो ये तीनों प्रकार की भूमिकाएँ बारी-बारी से छात्रा अध्यापक निभाता है। तो एक एक करके ये तीन जो पूरी भूमिकाएँ हैं वो छात्रा अध्यापक ही निभाता है। इस प्रकार में सर्वप्रथम छात्राध्यापक शिक्षक की भूमिका निभाता है और इसके साथ ही यहाँ पे छात्राध्यापक के छात्र का की भूमिका निभाते हैं और छात्राध्यापक जो शिक्षक की भूमिका में होता है वह पाठ को पढ़ाता है और उसमें जो है शिक्षण सत्र जो रहता है वो छः से पंद्रह मिनट तक का होता है और छात्रों की संख्या इसमें पाँच से पंद्रह तक होती है।
इसमें एक या दो छात्राध्यापक उनके साथ ही निरीक्षक का कार्य करते हैं, पर्यवेक्षक की भूमिका निभाते हैं, जो छात्राध्यापक के शिक्षण का मूल्यांकन करते हैं। तो पाठ समाप्त होने पर शिक्षक के गुण तथा दोषों पर निरीक्षक या पर्यवेक्षक चर्चा करते हैं और छात्राध्यापक को शिक्षण में सुधार के लिए प्रेरित करते हैं। तो ये पूरा प्रोसेस था यथार्थवत शिक्षण के लिए। अब देखेंगे स्टेप्स क्या रहते हैं। तो यथार्थवत शिक्षण के कौन-कौन से सोपान हैं ये देख लेंगे। तो इसमें पहला सोपान आ जाता है सैद्धांतिक ज्ञान प्रदान करना। तो सैद्धांतिक ज्ञान प्रदान किया जाता है यथार्थवत शिक्षण के द्वारा। तो इसमें छात्रों को शिक्षक, छात्र प्रेक्षक की भूमिका समझाई जाती है और वे ये भूमिका निर्वहन हेतु उचित प्रशिक्षण भी प्रदान करते हैं। और इस सोपान के लिए तीन प्रमुख कार्य माने गए हैं, जिसमें छात्रों को यथार्थवत शिक्षण संबंधी जानकारी दी जाती है, भूमिका का चयन कराया जाता है और भूमिका निर्वहन के लिए छात्राध्यापकों का चयन किया जाता है। फिर दूसरा सोपान आ जाता है इसमें अभ्यास के लिए कौशल का चयन करना। तो आपको किस स्किल पर, कौन से कौशल पर जो है अभ्यास करना है, वो एक स्किल इसमें चुनना होता है कि आप दस स्किल होती हैं टोटल शिक्षण कौशल की, तो आप उसमें से कौन सी एक स्किल का अभ्यास करेंगे वो स्किल आपको इसमें चुनना पड़ता है। फिर क्रम का निर्धारण किया जाता है, तो क्रम क्या रहेगा इसका निर्धारण किया जाता है। यथार्थवत शिक्षण द्वारा किए जाने वाले चयनित कौशलों पर आधारित पाठ्य योजना निर्माण के पश्चात उनके अभ्यास का कार्यक्रम बनाया जाता है और कौन से कौशल पहले किए जाएंगे, फिर कौन से कौशल उनके बाद किए जाएंगे, इनका एक क्रम निर्धारित होता है। तो एक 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 कौशल का अभ्यास किया जाता है। अब चौथा सोपान आ जाता है कि निरीक्षण और प्रेक्षण विधि का निर्धारण किया जाना। तो इसमें यह निर्धारित किया जाता है कि शिक्षण कौशल के अभ्यास के लिए किस प्रकार की प्रेक्षण व्यवस्था रखी जाएगी। जैसे कि प्रेक्षण में श्रव्य सामग्री का प्रयोग किया जाएगा या श्रव्य दृश्य सामग्री का प्रयोग किया जाएगा, तो कौन सी सामग्री का प्रयोग किया जाएगा शिक्षण सहायक सामग्री के रूप में ये निर्धारित किया जाता है। फिर पांचवा सोपान इसमें आता है प्रथम अभ्यास सत्र का। तो समस्त व्यवस्था हो जाने पर प्रथम अभ्यास सत्र का आयोजन किया जाता है और अभ्यास सत्र के तुरंत बाद ही पर्यवेक्षकों द्वारा पृष्ठपोषण दिया जाता है। तो इसमें फिर फीडबैक लिया जाता है, जो छात्राध्यापक ने शिक्षण किया है तो उसका क्या फीडबैक रहा है, क्या पृष्ठपोषण रहा है, वो देखा जाता है और फिर जहाँ पे सुधार की आवश्यकता होती है वहाँ पे सुझाव दिए जाते हैं। फिर छठा सोपान इसमें आता है कि शिक्षण कौशलों में निपुणता प्रदान करना। तो प्रत्येक छात्राध्यापक तब तक शिक्षण कौशल का अभ्यास करता रहता है जब तक कि वह उस कौशल में निपुण ना हो जाए। तो जब उसे निपुणता प्राप्त हो जाती है तो वह दूसरे शिक्षण कौशल का अभ्यास करने लगता है। तो ये पूरा प्रोसेस, ये पूरा जो है स्टेप थे, ये सोपान थे यथार्थ शिक्षण के। अब आते हैं यथार्थवत शिक्षण की विशेषताएं क्या होती हैं, कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ स्टिमुलेटेड टीचिंग जानेंगे। तो इसमें छात्र कृत्रिम परिस्थितियों में स्वाभाविक रूप से कार्य करते हैं और वह विभिन्न प्रकार के शिक्षण कौशल में निपुणता प्राप्त करते हैं और छात्रों को पूर्व अभ्यास के लिए अनेक प्रकार के अवसर दिए जाते हैं और इसमें छात्र जो छात्राध्यापकों की भूमिका निर्वाहित करते हैं उसमें तुरंत उनका पृष्ठपोषण किया जाता है। यह एक सरल विधि होती है, अत्यंत उपयोगी विधि है यह, और इस प्रकार की विधि के प्रयोग से छात्राध्यापकों में आत्मविश्वास की भावना जागृत होती है और छात्राध्यापकों को बिना स्कूल में शिक्षण के स्कूल की भांति अनुभव कराया जाता है। इसमें यथार्थवत शिक्षण में शिक्षण अभ्यास क्योंकि स्कूल में नहीं किया जा सकता है, इसलिए स्कूल के छात्रों में पढ़ाई का किसी प्रकार का भी नुकसान नहीं किया जाता है इसके द्वारा। और पाठ्य वस्तु को क्रमबद्ध रूप से प्रस्तुत करने की योग्यता विकसित की जाती है। इस विधि में रुचि, प्रेरणा, उत्साह आदि का आधिक्य होता है और यथार्थवत शिक्षण में छात्राध्यापक कक्षा में व्यवहार के सही तरीके सीख जाते हैं। तो इस तरह से यह यथार्थवत शिक्षण की विशेषताएं होती हैं। अब देखेंगे क्या लिमिटेशन है, क्या सीमाएं हैं यथार्थवत शिक्षण की, तो ये जान लेते हैं। यथार्थवत शिक्षण प्रशिक्षण के प्रारंभ में तथा समापन के समय में छात्राध्यापकों को कुछ कठिनाइयाँ आती हैं, जैसे कि कभी-कभी वे उनके उत्साह में कमी आ जाती है और कई बार निरीक्षक या पर्यवेक्षक की भूमिका निभाने वाले छात्राध्यापक अनुभव के अभाव में सही प्रकार से भूमिका निर्वहन नहीं कर पाते हैं। तो जो छात्राध्यापक इसमें निरीक्षक या पर्यवेक्षक का कार्य करते हैं उनको अभ्यास के अभाव में वे सही भूमिका का निर्वहन नहीं कर पाते हैं और कभी-कभी छात्राध्यापक मूल्यांकन का गलत आंकन कर देते हैं। तो ये कुछ सीमाएँ होती हैं यथार्थवत शिक्षण की। यहाँ से हमारा यथार्थवत शिक्षण समाप्त होता है। अब हम नेक्स्ट टॉपिक पे चलेंगे, फ्लैंडर की अंतःक्रिया विश्लेषण प्रणाली। तो फ्लैंडर ने अंतःक्रिया विश्लेषण प्रणाली दी है। इसको फ्लैंडर्स इंटरैक्शन एनालिसिस के नाम से जाना जाता है। तो अंतःक्रिया विश्लेषण क्या होता है, पहले ये जान लेते हैं। शिक्षक के व्यवहारों, क्रियाओं के क्रमबद्ध निरीक्षण प्रविधि के द्वारा जो विश्लेषण किया जाता है उसको अंतःक्रिया विश्लेषण कहते हैं। तो शिक्षक के व्यवहार में, उनकी क्रियाओं में क्रमबद्ध निरीक्षण की विधि को ही उसका जो विश्लेषण किया जाता है इसे अंतःक्रिया विश्लेषण कहा जाता है। और अंतःक्रिया विश्लेषण से हमारा अभिप्राय होता है कि कक्षा में घटने वाली प्रत्येक घटना का वस्तुनिष्ठ और व्यवस्थित रूप से निरीक्षण की करने की जो व्यवस्था होती है और प्रत्येक घटना का विश्लेषण करना, और यह विधि जो होती है वह कक्षा में होने वाले प्रत्येक घटना का लेखा जोखा रखती है। तो फ्लैंडर्स इंटरैक्शन एनालिसिस, फ्लैंडर की अंतःक्रिया विश्लेषण प्रणाली कक्षा में होने वाले हर एक प्रक्रिया का लेखा जोखा रखती है। अंतःक्रिया विश्लेषण के कुछ उद्देश्य होते हैं, तो क्या ऑब्जेक्टिव्स होते हैं इंटरैक्शन एनालिसिस के, ये जान लेते हैं। शिक्षक की विशेषताओं का अध्ययन करना इस, इसका उद्देश्य रहता है, और निरीक्षण के माध्यम से शिक्षक के व्यवहारों का अध्ययन किया जाता है, बोध स्तर के व्यवहार की प्रकृति का अध्ययन किया जाता है और शिक्षक तथा छात्र व्यवहार का अध्ययन किया जाता है। कक्षा कार्य का विश्लेषण करना इसका उद्देश्य होता है। तो ये कुछ उद्देश्य हैं अंतःक्रिया विश्लेषण प्रणाली के। अब देखेंगे फ्लैंडर की अंतःक्रिया विश्लेषण प्रणाली। तो जो फ्लैंडर ने इंटरैक्शन एनालिसिस सिस्टम दिया है उसके बारे में जानेंगे। नैड ए फ्लैंडर ने 1959 में कक्षा के शाब्दिक व्यवहार पर आधारित एक विशिष्ट प्रणाली विकसित की थी। तो फ्लैंडर ने 1959 में शाब्दिक व्यवहार पर आधारित एक विशिष्ट प्रकार की प्रणाली को विकसित किया था, जो कक्षा के अंतर्गत होने वाली विभिन्न प्रकार की घटनाओं का निरीक्षण करती थी क्रमबद्ध रूप से। तो इसको जो है उन्होंने वैज्ञानिक ढंग से प्रस्तुत किया। फ्लैंडर ने कक्षा व्यवहार के अध्ययन के लिए शिक्षण के दौरान होने वाले शाब्दिक अंतःक्रिया को व्यवस्थित किया और उसका वैज्ञानिक अध्ययन करने के लिए संपूर्ण शाब्दिक व्यवहार को प्रमुख रूप से तीन भागों में इन्होंने विभाजित किया था फ्लैंडर ने, जिसमें पहला भाग आ जाता है शिक्षक कथन का। तो इसमें पहले आ जाता है टीचर टॉक, दूसरे नंबर पे आता है छात्र कथन जिसको पीपल टॉक कहते हैं, और तीसरे नंबर पे आता है मौन या विभ्रांति जिसको साइलेंस और कंफ्यूजन की स्थिति कहा जाता है। तो एक एक करके इन तीनों स्थितियों को समझेंगे। इसमें सबसे पहले है शिक्षक कथन, टीचर टॉक के बारे में समझेंगे सबसे पहले।
तो शिक्षक कथक में, कथन में शिक्षक द्वारा कक्षा निरीक्षण के दौरान जो कुछ भी कार्य किए जाते हैं या जो कुछ भी क्रियाएं की जाती हैं उसको हम शिक्षक कथन में रखते हैं और इसमें केवल शाब्दिक व्यवहार सम्मिलित होते हैं, मतलब कि जो जिनमें वर्ड्स का यूज़ किया जाएगा इसमें से वही क्रियाएं आएंगी, वही कार्य होंगे। और फ्लैंडर ने शिक्षक कथन को सात वर्गों में बांटा है, जिसको इन्होंने दो भागों में विभाजित किया है। तो वो सात वर्ग जो इन्होंने कैटेगराइज किए हैं वो दो भागों में किए हैं, जिसमें पहला भाग आता है प्रत्यक्ष वर्ग का और दूसरा भाग आ जाता है अप्रत्यक्ष वर्ग का। तो प्रत्यक्ष वर्ग में शिक्षण के शिक्षक के शिक्षण प्रक्रिया में कक्षा में अपना प्रभुत्व जमाना होता है, जबकि अप्रत्यक्ष वर्ग जो होता है इसमें शिक्षक जो है अप्रत्यक्ष रूप से अधिगम की प्रक्रिया को आगे बढ़ाता है। तो प्रत्यक्ष रूप वह होगा जिसमें शिक्षण प्रक्रिया को कक्षा में अपना शिक्षक को प्रभुत्व जमाना रहता है, जबकि अप्रत्यक्ष वर्ग में शिक्षक अप्रत्यक्ष रूप से अधिगम की क्रिया को आगे बढ़ाता है। तो अप्रत्यक्ष व्यवहार में फ्लैंडर ने चार विशिष्ट श्रेणियां बताई हैं, जिसमें फ्लैंडर का कहना था कि विचार स्वीकृति, मतलब कि एक्सेप्ट फीलिंग्स, छात्रों की जो भावना है, उनकी जो अनुभूति है, उसको सहज रूप से स्वीकार करना चाहिए शिक्षक को। फिर दू, दूसरा आ जाता है अप्रत्यक्ष व्यवहार में कि प्रशंसा या प्रोत्साहन करना, तो प्रेज करना चाहिए और इनकरेजमेंट करना चाहिए छात्रों का। तो छात्र उनकी क्रियाओं के अनुसार उन्हें प्रशंसा करनी चाहिए, छात्रों को उनको पुनर्बलन देना चाहिए और उन्हें जो है प्रोत्साहित करना चाहिए। फिर तीसरे नंबर पे आ जाता है स्वीकृति या छात्रों के विचारों का उपयोग करना। तो छात्र ने जो भी विचार अपने प्रस्तुत किए हैं उनको स्वीकृति देनी चाहिए और छात्रों के विचारों का उपयोग करना चाहिए शिक्षक को अपने शिक्षण में। फिर चौथे नंबर पे और लास्ट नंबर पे आ जाता है प्रश्न करना। तो छात्रों से तथ्यों के बारे में, सूचनाओं के बारे में, विधियों के बारे में लगातार क्वेश्चन कर, करते रहने चाहिए शिक्षक को। फिर प्रत्यक्ष व्यवहार में फ्लैंडर ने तीन विशिष्ट श्रेणियां बताई हैं। तो इसमें उन्होंने पहले बताया है कि भाषण देना, लेक्चरिंग करना। तो सबसे पहला काम होता है टीचर का पाठ्य सामग्री, प्रक्रिया और अपने विचारों को, तथ्यों को प्रस्तुत करना, तो ये भाषण देने में आ जाएगा। फिर निर्देशन करना, निर्देश देना होता है, तो छात्रों को आवश्यक रूप से अनुदेश देने चाहिए और निर्देश प्रदान करने चाहिए कि क्या वह पढ़ाने जा रही हैं और छात्रों को उनके बारे में कैसे बिहेव करना है। फिर तीसरे नंबर पे आ जाता है प्रत्यक्ष व्यवहार में आलोचना या अधिकार प्रदर्शन।
तो छात्रों के व्यवहार में परिवर्तन लाने के लिए समालोचना, समालोचना और करना चाहिए और अनुचित व्यवहार को रोकने के लिए अधिकार प्रदान करने चाहिए। तो इसमें आलोचना करनी चाहिए और अधिकार प्रदर्शन दिखाना चाहिए। फिर दूसरा आ जाता है वर्ग जो छात्र कथन का था, तो पीपल टॉक इसमें आ जाता है। पीपल टॉक टॉक में छात्रों द्वारा कक्षा में प्रदर्शित शाब्दिक व्यवहार, क्रियाएं, अनुक्रियाएं तथा छात्र कथन के अंतर्गत आते हैं। तो ये छात्र के द्वारा जो भी शाब्दिक व्यवहार किया जाएगा, जो भी क्रियाएं की जाएंगी, अनुक्रियाएं की जाएंगी, वो सब छात्र कथन में आ जाते हैं। तो इसमें फ्लैंडर ने दो भाग विभाजित किए हैं। तो पहला भाग था इसमें छात्र कथन अनुक्रिया, जिसको पीपल टॉक रिस्पांस कहा गया। इसमें शिक्षक की क्रिया, निर्देश और प्रश्नों का छात्रों द्वारा उत्तर देना सम्मिलित होता है। तो छात्र शिक्षक की क्रियाओं पर, उनके अनुदेश पर, उनके जो है प्रश्नों पर क्या जो है रिस्पांस करते हैं, क्या अनुक्रिया करते हैं, ये छात्र कथन अनुक्रिया में आ जाएगा। जब दूसरा भाग आता है इसमें छात्र कथन स्वक्रम का, तो इसमें आ जाता है पीपल टॉक इनिशिएशन। इसमें छात्र स्वयं वार्ता के लिए पहल करता है और वह प्रश्न पूछता है। तो इसमें छात्र खुद ही पहल करेगा और प्रश्न पूछेगा, स्पष्टीकरण मांगेगा शिक्षक से और अपने विचारों को प्रस्तुत करेगा। तो उसे अपना दृष्टिकोण प्रस्तुत करना होता है, विकसित करना रहता है, इसके लिए वह स्वतंत्र रहता है। अब तीसरे नंबर पे आ जाता है मौन तथा विभ्रांति, साइलेंस एवं कंफ्यूजन की स्थिति होती है या जो फ्लैंडर के द्वारा बताई गई है। तो इसमें बताया गया है कि कक्षा में कुछ समय के लिए सभी एक साथ बोलते हैं, तो जब टीचर बोलता है तभी बच्चे उसका रिस्पॉन्स देते हैं, उस पर अनुक्रिया करते हैं। तो इसमें एक समय ऐसा होता है जब कक्षा में कुछ समय तक सभी बोलते रहते हैं एक साथ, जिससे कक्षा में अव्यवस्था हो जाती है। तो इससे कक्षा में अव्यवस्था आ जाएगी जब शिक्षक भी बोलेगा और छात्र भी बोलेंगे एक ही टाइम पर, तो जिसमें कुछ किसी को कुछ भी समझ नहीं आता है। तो ये ऐसी स्थिति होती है जिसमें किसी को भी कुछ नहीं समझ में आता है। तो ये जो है मौन की स्थिति हो जाती है, साइलेंस की स्थिति हो जाती है। फिर इसमें अंतःक्रिया मैट्रिक्स की रचना कैसे होती है ये जान लेते हैं। तो इसके लिए कुछ बिंदु स्पष्ट किए गए हैं जिसमें बताया गया है कि कक्षा में शिक्षक का व्यवहार कैसा हो, छात्र कितने सक्रिय हैं, इनके बेसिस पे जो है मैट्रिक्स की रचना की जाती है। फिर देखा जाता है कि छात्र कितना और कैसे प्रोत्साहन शिक्षक के द्वारा प्राप्त कर रहा है और छात्र और शिक्षक के व्यवहार में क्या कमियां हैं, कैसे उन्हें सुधार किया जाए और कक्षा शिक्षण समग्र रूप से कैसे किया जाए। तो ये जो है मैट्रिक्स की रचना के कुछ पॉइंट्स हैं, इनके बेसिस पे ही अंतःक्रिया मैट्रिक्स तैयार की जाती है।
अब आ जाते हैं फ्लैंडर्स विश्लेषण की दस श्रेणियाँ जो बताई गई हैं तीन भागों में, तो उनको देख लेते हैं। फ्लैंडर्स टेन कैटेगरी एनालिसिस है ये। इसमें सबसे पहले पॉइंट आ जाता है अंकन की प्रक्रिया, जिसको एनकोडिंग प्रोसेस कहा जाता है। तो इसमें निरीक्षणकर्ता कक्षा में शिक्षण के आधार पर या पाठ के ध्वनि टेप के आधार पर विभिन्न अंतःक्रिया को अंकन के अंकन करता है, उनको एनकोड करता है तथा पाठ का निरीक्षण कम से कम 20 मिनट तक किया जाता है। इसमें यदि एक ही प्रकार की अंतःक्रिया काफ़ी चलती रहती है तो उसका अंकन भी उतनी ही बार किया जाता है। तो अगर एक बार एक क्रिया चली, फिर उसके बाद वही क्रिया रिपीट हुई तो उसका अंकन फिर से किया जाएगा। तो इसमें प्रति तीन सेकंड की दर से हर एक क्रिया का अंकन किया जाता है। तो ये पहला जो है श्रेणी थी जिसको अंकन की प्रक्रिया कहा गया। अब दूसरी श्रेणी आ जाती है व्याख्या की प्रक्रिया। तो व्याख्या की प्रक्रिया को डिकोडिंग प्रोसेस कहा जाता है। अंकन से प्राप्त आंकड़ों की व्याख्या अवश्य होनी चाहिए। तो अंकन से जो आंकड़े प्राप्त होते हैं उनका, उनकी व्याख्या की जाती है और इसी से शिक्षक के व्यवहार का विश्लेषण किया जाता है। तो आंकड़ों की व्याख्या इस प्रकार से की जाती है। तो जो आंकड़े प्राप्त होते हैं अंकन की प्रक्रिया से, उनकी व्याख्या इस तरह से की जाती है। इसमें दो प्रकार से व्याख्या हो सकती है। पहली परिणात्मक क्वांटिटेटिव के बेसिस पे होगी और दूसरी होगी गुणात्मक क्वालिटेटिव के बेसिस पे। तो परिणात्मक में तीन तरह से व्याख्या की जा सकती है। पहला होगा कैटेगरी रेशियो के रूप में, वर्गानुपात के रूप में की जा सकती है। दूसरा व्यवहार अनुपात के रूप में की जा सकती है और तीसरा है अंतःक्रिया चर के रूप में की जा सकती है। फिर दूसरा जो कैटेगराइजेशन है व्याख्या का गुणात्मक के रूप में, तो गुणात्मक के रूप में भी तीन प्रकार से व्याख्या की जाती है। प्रवाह चार्ट के रूप में की जा सकती है, मंजूषा प्रवाह रेखा चित्र के रूप में की जा सकती है और अंतःक्रिया प्रतिमान के रूप में की जा सकती है। तो ये तीन प्रकार से कैटेगराइजेशन किया जाता है व्याख्या का। अब इसमें परिणात्मक व्याख्या जो की जाती है वो किस तरह से करते हैं ये देख लेते हैं। तो परिणात्मक व्याख्या के अंतर्गत प्रत्येक पद की व्याख्या इन सूत्रों के द्वारा की जाती है। तो परिणात्मक व्याख्या में एक सूत्र लगाया जाता है व्याख्या करने के लिए जो इस तरह से है। तो इसमें टीचर टॉक के लिए, शिक्षक कथन के लिए टीटी लिखा जाता है और इक्वल टू करके वन टू थ्री फोर मतलब जितने भी वर्ग होंगे वर्ग आवृत्ति लिखी जाएगी और फिर कुल कितनी आवृत्ति है ये लिख के हंड्रेड से इंटू कर देंगे और वर्ग आवृत्ति को कुल आवृत्ति से डिवाइड करके उसमें हंड्रेड का इंटू कर देंगे तो ये टीचर टॉक निकल आएगा। फिर अप्रत्यक्ष शिक्षक कथन जो होता है इसमें आवृत्ति लिखेंगे और डिवाइड कर देंगे कुल आवृत्ति से और इंटू कर देंगे उसमें हंड्रेड का। प्रत्यक्ष शिक्षक कथन जो होते हैं उसमें फाइव सिक्स सेवन आवृत्ति लिखेंगे और कुल आवृत्ति से उसको डिवाइड कर देंगे और हंड्रेड से इंटू कर देंगे तो ये प्रत्यक्ष शिक्षक कथन आ जाएगा। अब आते हैं गुणात्मक व्याख्या पर। तो गुणात्मक व्याख्या किस तरह से की जाती है ये देख लेते हैं। तो इसके तीन टाइप बताए गए हैं। प्रवाह चार्ट के रूप में हो सकता है या फ्लो चार्ट के रूप में जैसे कि हो सकता है। तो परिणात्मक व्याख्या से प्राप्त कथनों आंकड़ों को घड़ी के अनुरूप प्रवाह चार्ट में अंकित किया जाता है। तो घड़ी के अनुरूप दिशा में ही प्रवाह चार्ट में इन्हें रखा जाता है और इसमें कुल आवृत्ति की श्रेणी को ज्ञात किया जाता है और सामान्यतः पाँच पाँच श्रेणियों में सर्वाधिक आवृत्ति देखी जाती है इसमें, परंतु अन्य श्रेणियों में भी आवृत्तियों की संभावनाएँ होती हैं और प्रवाह चार्ट बनाने के लिए सभी श्रेणियों को शामिल नहीं किया जाता है, केवल इसमें निम्नतम आवृत्ति निश्चित की जाती है। फिर दूसरी आ, आ जाती है व्याख्या मंजूषा प्रवाह रेखा चित्र, जिसमें flow box box flow diagram रहते हैं। तो इसमें घड़ी के अनुरूप प्रवाह चार्ट से शिक्षक के व्यवहार को समझने में कठिनाई आती है, इसीलिए मंजूषा प्रवाह चार्ट का उपयोग किया जाता है। तो इसमें शिक्षण व्यवहार को पृथक पृथक मतलब अलग अलग अंकित किया जाता है और उसमें वर्ग तथा संकेत छोटे बड़े मोटे पतले बनाए जाते हैं। तो इसमें वर्ग या संकेत के द्वारा प्रस्तुतिकरण किया जाता है, जिसमें प्रत्येक व्यवहार को निश्चित या स्पष्ट स्थिति में प्रस्तुत किया जाता है और इसमें निर्धारित आवृत्तियों को ही अंकित किया जाता है। तो सभी आवृत्तियां इसमें नहीं निहित होती हैं, सिर्फ निर्धारित आवृत्तियों को ही इसमें अंकित किया जाता है। अब तीसरे नंबर पे आ जाता है अंतःक्रिया प्रतिमान, जिसको इंटरैक्शन मॉडल कहा जाता है। तो फ्लैंडर ने शिक्षण व्यवहार की गुणात्मक व्याख्या के लिए अंतःक्रिया प्रतिमान विकसित किया है, जिसमें शिक्षण व्यवहार की व्याख्या निष्पत्ति के संदर्भ में की जाती है तथा निर्धारित क्रम के अनुसार शिक्षण की अनुक्रियाओं को प्रवाह सिद्धांत के अनुरूप आव्यूह कुल आवृत्तियों के सहायता से बाह्य शाब्दिक व्यवहार को व्यक्त किया जाता है। तो ये अंतःक्रिया प्रतिमान होता है।
अब देख लेते हैं कि निरीक्षण मैट्रिक्स कैसे प्रिपेयर की जाती है। तो इसके लिए पहले टीचर टॉक को रखते हैं, शिक्षक कथन आता है। तो शिक्षक कथन दो प्रकार से किया जाता है। पहले इसमें आ जाता है अप्रत्यक्ष व्यवहार। तो शिक्षक के द्वारा जो अप्रत्यक्ष व्यवहार के पॉइंट हैं वो पहले रखे जाएंगे इसमें। जैसे कि इसमें पहला आ जाएगा विचार स्वीकृति करना, तो स्टूडेंट्स की फीलिंग को एक्सेप्ट करना। फिर दूसरा आ जाएगा प्रशंसा या प्रोत्साहन करना, तो स्टूडेंट्स को प्रेज करना, उनको इनकरेजमेंट करना। फिर तीसरे नंबर पे आ जाता है छात्रों के विचारों की स्वीकृति करना, तो छात्र जो बता रहे हैं उनकी फीलिंग को एक्सेप्ट करना, उनको जो है उनके विचारों को एक्सेप्ट करना। फिर चौथे नंबर पे आ जाता है प्रश्न पूछना, तो शिक्षक के द्वारा छात्रों से प्रश्न किए जाते हैं। फिर पांचवें नंबर पे आता है इसमें भाषण देना, तो लेक्चरिंग करना। तो ये पांच अप्रत्यक्ष प्रभाव थे जो शिक्षक कथन में आते हैं, तो पहले ये रखे जाएंगे। फिर इसमें आ जाएंगे प्रत्यक्ष प्रभाव पर। तो प्रत्यक्ष प्रभाव दो हैं, जिसमें आ जाएगा निर्देश देना और आलोचना या अधिकार प्रदर्शन करना। तो ये दो प्रकार के प्रत्यक्ष प्रभाव होते हैं जो शिक्षक कथन में आ जाते हैं। अब हम आएंगे अपने छात्र कथन पर। तो छात्र कथन में दो प्रकार की क्रियाएं होती हैं, जिसमें छात्र अनुक्रिया करेंगे तो छात्रों का क्या रिस्पॉन्स है ये देखा जाएगा। फिर देखा जाएगा कि छात्रों का स्वा स्वक्रम क्या है, तो स्टूडेंट्स इनिशिएशन इसमें देखा जाता है, छात्र कौन सी पहल कर रहे हैं, मतलब पहले छात्र ही क्वेश्चन कर रहे हैं, छात्र क्लैरिफिकेशन मांग रहे हैं, तो ये चीज़ें देखी जाएंगी कि छात्रों का स्वक्रम क्या है। फिर आ जाती है तीसरी स्थिति जो होती है मौन या विभ्रांति की स्थिति, जिसको साइलेंस एवं कंफ्यूजन की स्थिति कहा जाता है। तो ये पूरी मैट्रिक्स थी निरीक्षण के लिए जो फ्लैंडर्स इंटरेक्शन के द्वारा दी गई है। अब निरीक्षण के नियम क्या-क्या होते हैं ये जान लेते हैं। तो इसमें पहला नियम होता है कि जब यह स्पष्ट हो कि व्यवहार किस श्रेणी का है, तो जब आप ये देख लें कि व्यवहार शिक्षक कथन में है या छात्र कथन में है या साइलेंस एवं कंफ्यूजन की स्थिति में है, तो पांचवीं श्रेणी से सबसे दूरी वाली श्रेणी का क्रम नंबर नोट करना चाहिए। तो आप पांचवी श्रेणी से सबसे दूर वाली श्रेणी का नंबर नोट करेंगे और यदि दो और तीन नंबर वाली श्रेणी में निश्चय हो पाता है तो पांचवी श्रेणी से दो नंबर वाली श्रेणी की सबसे दूर दूरी पड़ती है। तो यह देखा जाता है कि अगर नंबर दो और तीन नंबर पे आ रहा है तो दो पे लिखेंगे, क्योंकि पांचवी श्रेणी से दो श्रेणी दो नंबर की श्रेणी की दूरी सबसे अधिक होती है।
फिर इसमें दूसरा नियम आ जाता है कि यदि अध्यापक की वार्ता का रुझान लगातार प्रत्यक्ष है या लगातार अप्रत्यक्ष है तो प्रेक्षण में एकदम से श्रेणी में प्रेक्षण द्वारा परिवर्तन नहीं करना चाहिए। तो जैसे ही अध्यापक की वार्ता का रुझान होगा वैसे ही आप प्रस्तुतिकरण इसमें करेंगे। फिर तीसरा नियम इसमें आ जाता है कि निरीक्षक स्वयं अपना दृष्टिकोण प्रयोग नहीं कर सकता है और तीन सेकंड में यदि एक से अधिक श्रेणी सक्रिय होती हैं तो सभी श्रेणियों का रिकॉर्ड किया जाए। तो अगर तीन सेकंड से ज़्यादा कोई श्रेणी चलती है या उसमें दूसरी श्रेणी सक्रिय हो जाती है तो सभी श्रेणियों का उसमें रिकॉर्ड रखा जाएगा। इसमें पांचवा नियम आ जाता है कि यदि मौन तीन सेकंड से अधिक हो जाता है तो उसमें दसवीं श्रेणी में उसको रिकॉर्ड किया जाएगा। फिर छठा नियम आ जाता है कि छात्रों को अध्यापक द्वारा नाम से पुकारने पर चौथी श्रेणी रिकॉर्ड की जाएगी। तो अगर छात्र को अध्यापक के द्वारा नाम से पुकारा जा रहा है तो ये जो सोपान होगा वो चौथी श्रेणी में रिकॉर्ड किया जाएगा। तो इस तरह से कुछ नियम बताए गए हैं कि कैसे निरीक्षण किया जाएगा। ये और फर्दर नियम दिए गए हैं इसमें, इन्हें देख लीजिएगा। आप देखेंगे कि फ्लैंडर की आधारभूत धारणाएं क्या हैं। तो इस पे पहली धारणा है कि शिक्षक के व्यवहारों में छात्र प्रभावित होता है, तो शिक्षक के व्यवहार से ही छात्र प्रभावित होगा और शिक्षक का कक्षा का व्यवहार छात्रों को अधिक प्रभावित करता है और शिक्षण प्रक्रिया में शिक्षक छात्र का संबंध महत्वपूर्ण रहता है और शिक्षक का जनतंत्रात्मक व्यवहार अधिक पसंद किया जाता है। तो जब शिक्षक सबको शामिल करता है तो वह व्यवहार उसका ज़्यादा पसंदनीय होता है और शिक्षक के व्यवहार का कक्षा में निरीक्षण किया जाता है, अंकन किया जाता है और मापन वस्तुनिष्ठ रूप से किया जाता है। और शिक्षण में कक्षा का वातावरण भी महत्वपूर्ण होता है और कक्षा में शाब्दिक व्यवहार का प्रयोग अधिक किया जाता है। तो ये कुछ आधारभूत धारणाएं थी फ्लैंडर इंटरैक्शन एनालिसिस की। तो यहाँ से हमारा टॉपिक समाप्त होता है। Thank you everyone.